नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ssc smart classes में। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट की जो डिमांड थी वो cbdt को लेकर के थी कि टैक्स असिस्टेंट इन cbdt 2019 के ssc cgl की एक्सपेक्टेड जो ऑल इंडिया रैंक है और उसके बेसिस पे मार्क्स जो है वो कितनी जा सकती है। काफ़ी शॉकिंग डाटा है और देख लेते हैं, मैंने इससे पहले भी काफ़ी एनालिसिस आप लोगों को बताए हैं। टैक्स असिस्टेंट cbic जो सबसे जिसकी लोएस्ट कट हो जाती है वो मैंने आपको बताया है। आपको इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की बताई है, सीएसएस की बताई है, एक्साइज इंस्पेक्टर की बताई है। आज मैं आपको cbdt की बताता हूँ। बहुत ही अच्छे एनालिसिस मैं आपको तरीके से आपको बता रहा हूँ। काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो बनने में, इसलिए टाइम लग जाता है। और देखिए, ये बिल्कुल हम कह नहीं सकते कि बिल्कुल ये एग्जैक्ट है, ये जस्ट आपको एक आइडिया लेने के लिए, आपको जस्ट एक आइडिया हो जाए कि आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो, इस पर्पज़ से ये जो डाटा है वो आपके लिए बनाया जाता है। बहरहाल ये नियर अबाउट इसी के आसपास जो है वो चीज़ें रहती हैं। देखिए, जैसा कि मैंने आपको कहा कि डाटा को एनालाइज करना पड़ता है पुराने डाटा से, तो 2017 का डाटा हम उठा के देख लेते हैं कि वहाँ पे लोगों ने क्या-क्या प्रेफर किया होगा। देखिए, उस टाइम पे मैंने पीडीएफ में ये चेक किया था, जो लो लास्ट ऑल इंडिया रैंक है जनरल कैटेगरी से cbdt में, टैक्स असिस्टेंट cbdt में, वो 3941 जो थी वो लास्ट ऑल इंडिया रैंक थी। टोटल यूआर वैकेंसी 4144 थी। देखिए, टैक्स असिस्टेंट cbdt से पहले जो है वो मतलब cbic से पहले हम प्रेफर करते हैं, मतलब जो उसके बाद कट ऑफ जाती है वो इसी के हाई जाती है, टैक्स cbic के बाद cbdt की जाती है, फिर उसके ऊपर तो सारी हाई कट ऑफ जाती हैं। तो जो cbic की जो नेट आपकी जो सीट्स थी वो इसमें से हम माइनस करनी पड़ेगी। 487 प्लस 1 एक और सीट थी, तो ये आपकी टोटल 488 थी। तो 4141, 4144 जो टोटल वैकेंसी थी उसमें आपने cbic के माइनस कर दी, तो 488 माइनस कर दिया। इसके अलावा हॉरिजॉन्टल वैकेंसीज भी थी। अब वो जो हॉरिजॉन्टल वैकेंसीज हैं वो भी डेफिनेटली माइनस होंगी क्योंकि वो जनरल में से ही निकलती हैं, ठीक है, और वो इसी रेशो में से निकलती हैं आपकी। 27, 15% एस सी हो गया, एस टी के लिए 7.5%, ई डब्ल्यू एस के लिए 10%, यू आर के लिए 40.5%। तो यही आपका कुछ कोटा जो है वो चलता है। तो उसी के अगेंस्ट वो आपकी आ, जो वैकेंसी 487 थी उसका जब हमने सॉरी जो टोटल हॉरिजॉन्टल वैकेंसी सिर्फ 125 थी, तो उसी के अगेंस्ट हमने 40.5% कोटा लगा करके आ, इसकी निकाल दी, 50 आ गई। तो जो आई डाटा निकल के आया वो कितना आया, थ्री सिक्स ज़ीरो सिक्स, यानी कि लास्ट अगर जिसकी इतनी रैंक है तो उसको cbdt मिल जाएगा। लेकिन रैंक जो है वो 3941 गई, तो अप्रोक्स 380 जो बच्चे हैं वो यानी कि उन्होंने या तो कुछ और प्रेफर किया होगा, कोई और जॉब ले ली, या फिर वो छोड़ के चले गए। तो यही सारी चीज़ें हुई होंगी क्योंकि वो 308 कैंडिडेट्स कौन से हैं, उन्होंने जॉब नहीं ली, आ, वो कहीं और जो है वो चले गए, या तो वो जो पिछले साल जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था उसी जॉब में रह गए। तो ये लगभग इतने थे। तो यही डाटा हमने एनालाइज जो है वो करना होता है। अब यहाँ पे हम सी जी एल 2019 को एनालिसिस जो है वो कर लेते हैं। तो यहाँ पे टोटल you are की वैकेंसीज़ हैं, क्योंकि उस टाइम पे ई डब्ल्यू एस कैटेगरी नहीं थी तो सीट्स डिवाइड नहीं होती थी। अभी ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है, सीटें डिवाइड हो रही हैं। तो टोटल जो you are vacancy है वो आपकी थ्री सिक्स सेवन फोर आपकी वैकेंसी है और आपकी जो हॉरिजॉन्टल वैकेंसीज़ हैं, so on the basis of this आगे सी जी एल 2019 का हम देख लेते हैं। टोटल जो you are vacancy है वो 3675 है। आ, इसमें ई डब्ल्यू एस भी निकल गई है क्योंकि उस टाइम पे ई डब्ल्यू एस 2017 नहीं थी तो वैकेंसी इस पर कम हो गई हैं। जर्नल के अगर मैं अब यहाँ पे आप देखिए टैक्स असिस्टेंट वही सी बी डी टी की निकाल रहे हैं तो दो ही पोस्टें जो लास्ट में रह जाती हैं, सी बी आई सी और C B D T. C B D T की प्रेफरेंस सी बी आई सी से ऊपर रखी जाती है, तो सी बी आई सी की आप वैकेंसी निकाल दीजिए जो जनरल की थी। अब उसमें आपकी 197 जनरल की थी, लेकिन हॉरिजॉन्टल जो रिजर्वेशन की वैकेंसीज थी वो भी निकलेंगी, तो 17 उसमें से निकल गई, 180 रह गई। अब जो आपके पास टोटल you are vacancies निकल के आती हैं वो 3494 वैकेंसीज आती हैं। अब जिस तरह से 308 कैंडिडेट उस टाइम पे जॉब छोड़ गए थे, या तो उनको पहले से मिल गई होगी या फिर उन्होंने कुछ और प्रेफर किया होगा, ठीक है। तो इसी तरीके से मैं 500 अप्रोक्स मान के चलता हूँ, तो थ्री नाइन नाइन फोर से लेकर के ये आपका 4050 के बीच में आपकी एक्सपेक्टेड ऑल इंडिया रैंक जो है वो रहने वाली है। तो ये एक्सपेक्टेड है। अब इसके अगेंस्ट आप मार्क्स चेक कर लीजिए, जो जनरल कैटेगरी के आपके मार्क्स बनते हैं तो वो आपके मार्क्स जो हैं वो बनते हैं आपके 532 से लेकर के 534 के बीच में, और ये टीयर वन नॉर्मलाइज नॉर्मलाइज्ड मार्क्स हैं और टीयर टू के नॉर्मलाइज्ड मार्क्स हैं इंग्लिश और मैथमेटिक्स के। अगर आप डिस्क्रिप्टिव में 55 मार्क्स अब जब एवरेज दिए जाएं तो जनरल के जो हैं वो आपके 587 से 589 आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ बनेगी cbdt की। अगर 50 मार्क्स दिए जाएं तो टोटल जो एक्सपेक्टेड आपकी कट ऑफ रहने वाली है वो you are की 582 से 584 है, ओबीसी के लिए 569.5 से 571.5 है, एससी के लिए 523 से 525 है और एसटी के लिए 500 से 502 है। तो ये कुछ आपके एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। देखिए ये बिल्कुल एक हम कह नहीं सकते एग्जैक्ट और सटीक कट ऑफ नहीं होती हैं, एक्सपेक्टेड होती हैं, ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए जो बहुत ज़रूरी होता है। अभी आपका आरआरबी एनटीपीसी के लिए जो है वो आपका एग्ज़ाम होने वाला है, तो उसमें मैं आपको बता दूं उसमें हिस्ट्री का पोर्शन बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कंप्यूटर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसके अलावा इकोनॉमिक्स के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये तीनों बुक्स जो है वो आ, मैंने पहले से ही प्रिपेयर करके रखी हैं और लगभग उसमें सारे क्वेश्चन आएंगे। अलग-अलग आपके जोन्स के एग्ज़ाम होंगे, कोई चंडीगढ़ जोन का है तो अलग-अलग जोन्स के हैं, मतलब अहमदाबाद जोन हो गया। तो उसी में मैं आपको कहूँगा कि ये तीनों बुक्स अगर आपको चाहिए तो बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में नाइन्टी रुपीज़ आप google pay कर सकते हैं। तो मैं आपको ये बुक जो है वो प्रोवाइड कर दूंगा। बहुत ही बेस्ट और कमाल की बुक्स हैं ये दोनों। यहाँ पे आप देख सकते हैं हिस्ट्री की ये बुक है। अब बहुत ही यूज़फुल कंटेंट, इतना यूज़फुल कंटेंट ये इसमें कंटेंट है कि आप एसएससी के एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई भी स्टेट लेवल का आए उसमें हिस्ट्री का ये जो टॉपिक है ये सारे आपको देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही आपके जो एम सी क्यूज़ हैं 100, 500 एम सी क्यू जो हैं, बिल्कुल अच्छे तरीके से मैंने ये बुक जो है वो आप लोगों के लिए कंपाइल की हुई है। आ, आपके हर एग्ज़ाम में ये काम आएगी, ऐसा नहीं है ये डाटा जो है वो ऐसा भी नहीं है कि चेंज हो जाता है। यहाँ पे आप देखिए इसमें ये एमसीक्यू भी आप प्रैक्टिस करोगे। सीएचएसएल का भी एग्ज़ाम जो हुआ था ना, उसमें आप एमसीक्यू उठा के देखिए, जो भी क्वेश्चंस पूछे गए थे ऑब्जेक्टिव, वो आपको लगभग 97% कंटेंट आपको यहीं से मिलेगा। आप एक बार देखिएगा मैच करके। इकोनॉमिक्स का मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हैंड रिटन बुक्स हैं जो कि बहुत ही मेहनत करके इसमें आपको सारा डाटा जो है वो मिलेगा। कुछ भी ऐसा नहीं है जो आ, मतलब आपका चेंज होगा। थोड़ा बहुत डाटा डायनेमिक हो सकता है, हिस्ट्री में तो कुछ है ही नहीं ऐसा डाटा जो आपका डायनेमिक हो, आ, लेकिन इसमें थोड़ा बहुत जैसे आपकी रेट्स होगी एक दो हैं, बाकी ओवरऑल जो थ्योरी है वो आपकी प्राइस, डिमांड, इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी वो सब सेम है और बहुत क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। पाँच से छः तो आपके हिस्ट्री के पूछे जाएंगे। और इसके अलावा तीसरी आपके कंप्यूटर की बुक है जो कि आपके हर एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको google pay का नंबर दिया गया है, जस्ट आप नाइन्टी रुपीज़ करके डायरेक्ट मैं आपको तीनों बुक्स जो है वो मेल कर दूंगा। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।